हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका हमारे YouTube channel knowledge with AALOK SINGH RAJPOOT में। सभी केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनर्स को जो है दीवाली का एक और बड़ा तोहफा सरकार की तरफ से दिया है। अब जो है सैलरी और पेंशन के नियम बदल सकते हैं। बड़ी खबर आ रही है, इससे कर्मचारियों को जो है बहुत बड़ा फ़ायदा देखने को मिल सकता है। बड़ी खबर है, पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में लास्ट तक। और अगर चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सब्सक्राइब के इस रेड बटन को प्रेस करके, साथ ही साथ आप हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए इस घंटे के निशान को हिट करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट करना बिल्कुल मत भूलिएगा, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारे वीडियोस को वॉच कर पाएंगे। आप हमारे चैनल पर central government employees, state government employees, pensioners, family pensioner, defence, postal, railway, डाक सभी टाइप के कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के हम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं। इसे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करना बिल्कुल मत भूलिए। चलिए आपको लेके चलते हैं उस न्यूज़ पर। आप देख सकते हैं यहाँ पे केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी राहत की खबर है। सरकार ने अब पारिवारिक पेंशन के नियमों में बहुत बड़ा महत्वपूर्ण बदलाव कर दिया है। शनिवार को एक अहम बयान जारी करते हुए सरकार ने इसकी जानकारी दी है। बदले हुए पेंशन नियम के बाद अब कर्मचारियों के परिजनों के लाभ का दायरा बढ़ गया है। सरकार के इस फैसले से देश के लाखों कर्मचारियों को फायदा होगा। एक अन्य फैसले में सरकार ने दिव्यांग पेंशन भोगियों के सहायकों के लिए परिचारक भत्ता बढ़ा दिया है। केंद्रीय मंत्री मिस्टर जितेंद्र सिंह ने शनिवार को बताया कि कि याचिका लंबित रहने के दौरान भी दिवंगत केंद्रीय कर्मचारी की बेटी अब पारिवारिक पेंशन पाने के अधिकारी हैं। कार्मिक मंत्रालय की ओर से जारी बयान में, में मिस्टर जितेंद्र सिंह के हवाले से कहा गया है कि पारिवारिक पेंशन पाने के लिए अब तलाकशुदा बेटियों के लिए नियमों में ढील दी गई है। अब बेटी जब भी पारिवारिक पेंशन पाने की अधिकारी होगी, अगर उसका अंतिम रूप से तलाक नहीं हुआ है तो, लेकिन उसने अपने कर्मचारी माता या पिता के जीवन काल में ही याचिका दाखिल कर दी थी। अभी तक यह था नियम। पहले के नियम में, नियम में बेटी को तभी पारिवारिक पेंशन पाने का अधिकार था जब उसके अपने कर्मचारी माता या पिता के जीवन काल में ही तलाक ले लिया हो। केंद्रीय मंत्री ने बताया कि दिव्यांग बच्चों या भाई बहनों को पारिवारिक पेंशन प्रदान करने के लिए भी आदिवार के लिए भी आदेश जारी किया गया है। अब दिव्यांगता प्रमाण पत्र अगर पेंशन भोगी माता या पिता की मृत्यु के बाद भी प्रस्तुत किया जाता है तो वे पेंशन पाने के अधिकारी होंगे, बशर्ते दिव्यांगता माता पिता के जीवन काल में ही हुई हो। बाकी आप देख सकते हैं ये ऑफिशियल, ये ऑल इंडिया रेडियो न्यूज़ से न्यूज़ आई थी। Minister of state for personnel public grievances and pension doctor Jitendra Singh says rule have been relaxed for the divorced daughter to receive family. तो आप आगे भी देख सकते हैं इसमें दिव्यांग पेंशन भोगियों के सहायकों के लिए इसके अलावा जो है उनका अलाउंसेस भी बढ़ाया गया है। दिव्यांग पेंशन भोगियों को सहायकों के लिए परिचारक भत्ता पैंतालीस सौ रुपये से बढ़कर सड़सठ सौ रुपये कर दिया गया है। सेवानिवृत्ति के बाद अपने बच्चों के साथ विदेश में बस गए वरिष्ठ नागरिकों की सहूलियत के लिए भारतीय दूतावासों, वाणिज्य दूतावासों और उच्च आयोगों के निर्देश दिए गए हैं। वे उन्हें जीवित होने का प्रमाण पत्र उपलब्ध कराएं और पारिवारिक पेंशन शुरू कराएं। पेंशन वितरित करने वाले सभी बैंकों को भी निर्देश दिए गए हैं कि बैंक आने में असमर्थ पेंशन भोगियों को घर पर ही जीवित प्रमाण पत्र उपलब्ध कराया जाए। तो इसमें दो बड़ी खबरें थी, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट थी। वीडियो अच्छा लाइक करिएगा, शेयर करिएगा सभी दोस्तों के साथ में। ऐसी न्यूज़ और अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.